कहानी मुंबई से निकल के आई एक सनसनी की पेशकश। सूटकेस में निकलते हैं बॉडी के कुछ पार्ट्स। आइए जानते हैं सच्ची घटना के बारे में। ये घटना शुरू होती है, एक समय था, एक दिन एक व्यक्ति अपने घर जाता रहता है गाड़ी में और वह बहुत ही जाना माना और फ़ेमस व्यक्ति होता है। तभी वह सिग्नल पर गाड़ी रुकती है तो वहाँ देखता है एक लड़की करीबन सोलह से सत्रह साल की रही होगी जो कि खड़ी हुई बहुत ज़ोर से रो रही थी। वह उसको देखता है और आगे निकल जाता है सिग्नल से, तभी थोड़ी देर बाद वापस आ जाता है और उससे बात करके उससे कहता है कि तुम मेरे घर चलो, जो तुम्हें ज़रूरत है वो मैं पूरी करूँगा और मैं तुम्हें अपनी बेटी बना कर रखूँगा। वो अपने साथ लेके उसे चला जाता है और वे घर में अच्छे तरीके से रहने लगते हैं। ऐसे ही कुछ समय बीत बीत जाता है। तभी अचानक से एक घटना होती है कि जो वो व्यक्ति होता है वो एकदम से गायब हो जाता है। जैसे ही वो गायब हो जाता है तो वो लड़की भी गायब हो जाती है। उस समय निकल जाता है, ऐसे ही सात से आठ दिन निकल जाते हैं। तही, तभी माहिम दरगाह बीच, जो बीच होता है, वहाँ पे कुछ लोग होते हैं और वहाँ पे एक सूटकेस बहता हुआ पानी में आ रहा है। करीबन सुबह के सात बजे रहते हैं। तभी एक व्यक्ति इधर से भागता है, कुछ कुछ लेडीज़ भागती हैं कि ये जो सूटकेस है, पता नहीं इसमें क्या चीज़ है, वो हमें मिल जाए। तभी एक इरफान नाम के व्यक्ति के हाथ वो सूटकेस लग जाता है। सब लोग कहते हैं कि ये यहीं दिखाओ। इरफान चाहता है कि मैं इसे घर लेके चला जाऊँ, पता नहीं इसमें क्या सोना चांदी, क्या चीज़ भरी है। लेकिन वो लोग नहीं मानते हैं तो वो उसको वहाँ खोलते हैं और जैसे ही वो सूटकेस खुलता है तो सबकी चीख निकल जाती है। उसमें शरीर के कुछ हिस्से मिलते हैं, यहाँ तक कि पूरी बॉडी भी नहीं मिलती, शरीर के कुछ पैर मिलते हैं। जैसे पैर हो गया और कुछ एक पुरुष का प्राइवेट पार्ट था और बहुत सारी चीज़ें मतलब टुकड़े थे एक तरीके से बॉडी के। तो वो वहाँ पे फिर पुलिस को बुलाया जाता है और पुलिस उस सबको देख के, हाफ़ सबको देख के कुछ समझ नहीं पाती है। जो वो माहिम दरगाह के एरिया की पुलिस थी वो कुछ नहीं समझ पाती। तभी ये क्राइम ब्रांच के अंडर में इस केस को कर देती है। और जो मुंबई क्राइम ब्रांच है वो इन चीज़ों के मामले में बहुत सख्त है, वो बहुत अच्छे से, बहुत पेचीदा तरीके के मामलों को इजीली सॉल्व कर लेती है। तभी वो लोग कोशिश अपने जो चारों तरफ़ उनके एरिया के थाने होते हैं उन सब में कॉल कर देते हैं कि इन सात आठ दिनों के बीच में अगर किसी व्यक्ति की पचास से पचपन की एज के व्यक्ति की मिसिंग रिपोर्ट अगर है तो आप प्लीज़ हमें बताइएगा। लेकिन उनको कहीं भी किसी की मिसिंग रिपोर्ट नहीं मिलती है। उस इंसान का जब बॉडी चेकअप कराया जाता है, एक तरीके से पोस्टमार्टम कराया जाता है, जो बॉडी पार्ट्स हैं उनके, तब उसको पता लगता है कि पचपन साल की इसकी उम्र रही होगी। अभी वो लोग फिर फिर से जो मुंबई क्राइम ब्रांच है वो बिल्कुल ऐसे ही रह जाती है। तब वो लोग फिर सोशल मीडिया का सहारा लेते हैं और जो फेसबुक होती है उस पर वो आ, उसके बारे में अपलोड करते हैं कि एक गुमशुदा ऐसे लाश मिली है, लेकिन उसका कोई रिस्पॉन्स नहीं मिलता है। तभी जो उसको सूटकेस मिला था उसको वो दोबारा से खंगालते हैं और उसको प्रॉपर तरीके से चेक करते हैं। तब उसमें एक रेड कलर का स्वेटर और एक शर्ट और एक पैंट मिलता है। वो जो शर्ट होती है उस शर्ट पे लोगो लगा रहता है, जैसे कि टेलर सिलाई करते हैं तो अपना लगा देते हैं। उस लोगो की मदद से वो लोग उस टेलर के पास पहुँच जाते हैं और टेलर से कहते हैं, क्या ये शर्ट तुम्हारे पास सिली है? टेलर शर्ट देखते ही बता देता है कि हाँ, ये शर्ट मेरे पास से ही सिली है। पुलिस वाले बोलते हैं, क्या तुम्हें हमें इनका इसका मालिक और इसका समय बता सकते हैं कब सिली थी? तब वो लोग कहते हैं हाँ बिल्कुल। तो वो क्या करते हैं कि एक पर्ची जो कपड़ा होता है उसका छोटा सा कतरा उस अपनी कॉपी में लगा लेते हैं और थोड़ा छोटा सा उसकी रसीद पे लगा के कस्टमर को दे देते हैं। तभी वो अपनी जो उनकी नोटबुक होती है वो खंगालते हैं और उसमें पता लगता है कि करीबन सौ रिकॉर्ड्स के बाद में इसकी पता लगता है कि ये किसने सिलवाई थी। ये सिलवाई थी बेनेट रिबोलो ने, जो कि एक पचपन वर्षीय व्यक्ति था। जब उसमें रिकॉर्ड में देखते हैं तो केवल बेनेट रिबोलो ही लिखा मिलता है, ना कोई उसका घर का एड्रेस, कुछ भी नहीं मिलता है। अब एक बार से फिर से मुंबई क्राइम क्राइम ब्रांच के हाथ में कुछ नहीं रह जाता। फिर वे दूसरी बार सोशल मीडिया का सहारा लेते हैं और वहाँ पे बेनेट रिबोलो नाम का व्यक्ति जो जितनी भी आईडी होती है उनको सर्च करते हैं। तभी करीबन पचास से सौ जो व्यक्ति होते हैं आईडीज़ उनके सामने आती है। लेकिन जैसे ही वो मुंबई बेनेट जो रिबोलो डालते हैं तो करीबन बारह जो आईडी होती है उनके सामने आती है। उन उन बारह आईडियों में वो जैसे ही फ़ोटोज़ को चेक करते हैं, जो अपलोड करते हैं वो लोग, उन रिकॉर्ड्स को चेक करते हैं तो उनमें जो वो स्वेटर उसमें मिला था, एक पचपन वर्षीय व्यक्ति उसको पहन के खड़ा रहता है और वहीं पे एक कार्ड भी अपलोड रहता है जिसमें कि उसके घर का एड्रेस मिल जाता है। तभी पुलिस उस घर पे पहुँचती है तो देखते हैं घर पे ताला लगा हुआ था, वहाँ पे कुछ भी नहीं था। जब वहाँ पे आसपास पूछा जाता है तो वो लोग बताते हैं कि जो ये व्यक्ति थे, ये व्यक्ति हैं, ये बहुत बड़े संगीतकार हैं और इन्होंने एक बेटी को गोद भी लिया था जिसका नाम था आराध्या पाटिल उर्फ रिया, रिया उसको हम बोलते हैं। तो वहाँ पे ना बेटी थी ना पापा थे। तभी उस बेटी के फ़ोन की लोकेशन चेक की जाती है तो वो कहती है मैं तो बाहर हूँ। फिर उससे पूछा जाता है कि तुम्हारे पापा कहाँ? वो कहते हैं पापा तो कनाडा गए हैं। जब वो सोलह साल की लड़की ये चीज़ बोलती है तो पुलिस का माथा ठनक जाता है, क्योंकि जो उसके पापा की डेड बॉडी मिली और वो बिल्कुल कॉन्फिडेंस से बोलती है कि वो बाहर हैं। तभी वो लोग जाते हैं और वहाँ पे उस लड़की को गिरफ्तार कर लेते हैं। तो जैसे ही रिया को गिरफ्तार किया जाता है तभी एक सोलह वर्षीय लड़का भी वहाँ पे आ जाता है और वो पुलिस वालों से पूछता है कि आप इसको क्यों गिरफ्तार कर रहे हो, क्योंकि वो उसका बॉयफ्रेंड था। तो पुलिस वाले उसको भी पकड़ ले जाते हैं।
ले जाने के बाद उनसे सख्ती से पूछताछ जब की जाती है, तब वो लोग बताते हैं कि एक दिन सिद्धि विनायक के मंदिर में ये लड़का मुझे मिला और मेरी आँखें इसे चार हो जाती हैं। हम एक दूसरे को प्यार करने लगते हैं और अपनी सारी बातें एक दूसरे को बताने लगते हैं। तभी एक दिन ये मुझसे पूछता है कि तुम इतने परेशान क्यों हो? तब मैं इसको बताती हूँ। वो जो लड़की है वो रिया बता रही है ये सारी चीज़ें कि मेरे जो मुझे बेटी बना के घर में लाए थे, वो दिन में तो बेटी के जैसा बर्ताव करते थे, लेकिन रात में मेरे ही बिस्तर में वो सोते थे और एक मुझे पत्नी की तरह वो रखते थे। और ये चीज़ मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है, इस वजह से मैं परेशान हूँ। ये सारी बातें सुन के जो सोलह वर्षीय लड़का होता है, उसकी आँखों में अंगारे उबल जाते हैं और वो दोनों घर आ जाते हैं। ये करीबन तेईस नवंबर की बात है। फिर वह पचपन वर्षीय जो व्यक्ति होता है, जो सिंगर होता है, संगीतकार होता है, वह तीन दिन बाद घर आता है। तब उस समय 26 नवंबर हो चुका था 2019 की ये बात है। वह घर आता है, घर आते ही वो जो लड़की होती है रिया, वो उसका जो पापा होता है उसको थप्पड़ मारती है खींच के। जैसे वो थप्पड़ मारती है तो पचपन वर्षीय व्यक्ति जो होता है वहीं रखे गिटार से उन पर हमला कर देता है। तभी पीछे से जो उसका लवर होता है लड़की का, वो उसमें डंडे मार के उसको बेहोश कर देता है। जैसे ही वो बेहोश होता है तो वहाँ पर रखा एक हिट था, जब तक वो मर नहीं जाता तब तक उस पर हिट छिड़का जाता है। हिट छिड़कने के बाद उसको खींच के वॉशरूम में ले जाया जाता है और वॉशरूम में ले जाने के बाद उसकी गर्दन को चाकू से काट दिया जाता है और उसका खून बहने लगता है और वो उसकी आखिरी सांस तक निकल जाती है। फिर वो जो घर में रखे जैसे सब्जी काटने वाला चक्कू होता है, कुछ धारदार हथियार थे, उनसे का बॉडी को काटने की कोशिश करते हैं, लेकिन बॉडी नहीं कट पाती। तो फिर वो क्या करते हैं, फिर वो मार्केट जाते हैं और एक धारदार बड़े बड़े चाकू लेके आते हैं और दो सूटकेस लेके आते हैं। एक सूटकेस घर में ही था, तो वो लोग क्या करते हैं, उस बॉडी के इतने हिस्से करते हैं कि तीन सूटकेसों में वो आ जाए। ऐसे उनके सारे शरीर के हिस्से करके काट के उसको तीनों सूटकेस में भर दिया जाता है, पॉलीथीन्स में पैक करके। फिर उसके बाद उन तीनों सूटकेस को महासागर में डाल दिया जाता है। महासागर में डालने के बाद एक सूटकेस जो होता है वो माहिम दरगाह के बीच पर पहुँच जाता है, जहाँ पे उसे इरफान नाम के व्यक्ति ले लेता है और इस केस की पोल पट्टी सारी खुल जाती है। तो ये सारी, ये एक घटना निकल के आई जिसमें कि एक जो शर्ट थी उसने इस सारे क्राइम को सबको दिखा के रख दिया। तो क्राइम कहते हैं ना, क्राइम कहीं छुपता नहीं, वो कहीं ना कहीं से उभर के सामने ज़रूर आता है। चाहे क्रिमिनल कितना भी शातिर हो, कितने भी अच्छे दिमाग से, अच्छी शातिर तरीके से अगर वो बनाता है, तब भी वो उस प्लानिंग में सक्सेस नहीं होता। तो मेरा कहना ये है कि अगर किसी के साथ भी कुछ गलत होता है तो उसको बताया जाए इधर उधर, उसका फैसला खुद ना लें, उसके लिए गवर्नमेंट है, उनकी हेल्प लें, क्योंकि इसमें एक नहीं तीन लोगों की ज़िंदगियाँ ख़राब हुई।
बर्बाद हो गई एक तरीके से, क्योंकि वो दो बच्चे तो नाबालिग थे, लेकिन एक लड़का उन्नीस वर्षीय भी था, जो कि उनकी पूछताछ में उसका नाम आया है। वो उसको जेल भेज दिया गया और इनके खिलाफ काफ़ी हैवी चार्जशीट तैयार की गई है और मुकदमा दायर हो चुका है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो इसको लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। हमें ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें जिससे कि हमारा चैनल ग्रो कर पाए। धन्यवाद। राम राम।